पत्थर अगर हाथ लग जाए तो रात और रात किस्मत पदल जाती है दरसल ये पत्थर है ही नहीं ये है धर्ती पर सबसे बड़े जीव वेल मचली के मुँसे निकला पत्थर ये पत्थर पहले जब वेल मचली के मुँसे निकलता है तब इतना सक्थ नहीं होता ये एक पेस्ट जैसा होता है जो बाद में कड़ा होकर पत्थर बन जाता है इसे Ambergris कहा जाता है महराश्ट्र के कोंकर समुद्रितत पर ये खजाना मिला है जो वेल मचली के उगले पेस्ट से बना है करोडों की कीमत के पत्थर के साथ ठाने में एक गिरोह पकड़ा गया है जिसकी तसकरी करते वक्त ठाने क्राइम ब्रांच ने काशीनाथ पवार, दिली बिर्जे और ग्यानेश्वर मोरे को धर्दबुचा है ये लोग बेशने के लिए ठाना में आने वाले थे हमको ये पता चला तो हमाने लोगों ने ट्रैप लगा के उनको पकड़ा उनके तरफ से करिब 11 केजी का हमने ये ओमेटिंग पकड़ा हुआ है और उसकी इंटरनेशनल मार्केट वैलू जो है करिब 22 करोड के आफपास है वेल मचली के मुह से निकले इस पत्थर के कीमती होने का राज भी जान लेते हैं दरसल इस पत्थर का इस्तेमाल दवाई कंपनियों या नामी ब्रांड्स के परफ्यूम्स बनाने में होता है जिस कारण परफ्यूम की फ्रेग्रिंस लंबे समय तक रहती है महराष्टर के कौंकर समुदुरी तट पर वेल मचली के पत्थर कोजने के लिए कई महीने तो कभी-कभी सालो लग जाते हैं पिछले कुछ सालों से महराष्टर के कौंकर के समुदुरी किनारे पर वेल मचली देखी गई थी उसी के चलते तसकर कॉंकर के समुद्री तटों पर डेरा डाल कर बैठे थे उस वक्त उनके हाथ वेल मच्री के मुह से निकला 11 किलो का पत्थर लगा जिसकी अंतर राष्ट्रिय बाजार में कीमत लगभग 20-22 करोर रुपे है इस पत्थर को तसकर मुंबई से सटे ठाने में बेचने आये थे जिसकी जानकारी ठाने क्राइम ब्रांच को मिली थी इस जानकारी के आधार पर ठाने क्राइम ब्रांच ने जाल बिचा कर आरूपियों के पास से ये पत्थर जब किया है इन आरोपियों के पास से पैंगोलिन नाम के प्राणी की खाल भी वरामद हुई है जिसकी कीमत 20 लाक रुपे तक है तीनों आरोपियों को गिरफतार कर 6 अक्टूबर तक पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है झाल जारोपियों के जिसकी की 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 खाल भी वरा है